अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, आज मैं आपके साथ Ragda की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। आप इसे मटर की सब्जी भी बोल सकते हैं। इसे आप अगर आलू की टिक्की के साथ सर्व करते हैं तो उसे Ragda पैटीज़ कहते हैं। तो मैं पैटीज़ की रेसिपी शेयर नहीं कर रही हूँ, वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। वीडियो के आखिर में मैं बताऊंगी कि इस मटर की सब्जी से आप स्ट्रीट स्टाइल चाट कैसे बना सकते हैं। तो इसे बनाने के लिए मैंने एक कप पीली वाली मटर लिया है और उसे मैंने रात में पानी में भिगो कर रख दिया था। तो ये फूल कर कुछ इस तरह से हो गया है। तो इसे अच्छी तरह से पानी इसका निकाल लेंगे और एक प्रेशर कुकर लेंगे और उसमें ये मटर को डाल देंगे। और इसमें एक कप मटर लिया था मैंने, इसलिए इसमें एक कप पानी डाला है। और इसमें एक बड़े साइज़ का आलू रफली ऐसी काट करके मैंने डाल दिया है और इसमें थोड़ा सा नमक डाला है मैंने और थोड़ा सा हल्दी और एक तेज़ पत्ता डाल दें और बस इसे ढक्कन लगा करके साथ में इसके विसिल को भी सेट कर देंगे और गैस का फ्लेम ऑन करके और इसमें चार से पाँच विसिल आने तक इसे पकने देंगे। गैस का फ्लेम ऑफ करके थोड़ी देर छोड़ दिया था मैंने और अब ये देखिए मटर बहुत ही अच्छी तरह से गल गई है। आप इस एक रेसिपी से ना बहुत सारे तरह के चाट बनाकर रेडी कर सकते हैं और इसके चाट भी ना बहुत टेस्टी होते हैं। इसमें जो हमने आलू डाला था ना उसे बस ना हल्का हल्का सा ना मैश कर लेंगे इस तरह से। बहुत ज़्यादा इसे मैश नहीं करेंगे, नहीं तो फिर वो खाने में और देखने में बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगेगी। तो हल्का हल्का सा ही मैश करना है। आप चाहें तो इसे मैशर से भी मैश कर सकते हैं। अब एक पैन या कढ़ाई गरम कर लें और उसमें दो चम्मच मैंने सरसों का तेल डाला है और उसमें आधा छोटा चम्मच ज़ीरा डाला है मैंने। और अब मैंने यहाँ पे एक बड़े साइज़ का प्याज और चार से पाँच हरी मिर्च और एक बड़े साइज़ का टमाटर, उस सबको मैंने चॉप कर लिया है बारीक बारीक। और तेल में यहाँ पे प्याज डाल देंगे, हरी मिर्च डाल देंगे। अब इसे अच्छी तरह से फ्राई करेंगे हल्का सा कलर चेंज होने तक। टमाटर को अभी नहीं डालेंगे। अब यहाँ पे मैं एक छोटे चम्मच भर के अदरक लहसुन का पेस्ट डाल रही हूँ। अगर आप चाहें तो अदरक और लहसुन को ग्रेट करके भी आप डाल सकते हैं, इससे बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। अब यहाँ पे पाउडर मसाले डाल लेंगे। एक छोटा चम्मच धनिया पाउडर, एक तिहाई चम्मच ज़ीरा पाउडर, एक तिहाई चम्मच लाल मिर्च पाउडर और एक तिहाई चम्मच हल्दी पाउडर और उसी के साथ टमाटर भी ऐड कर देंगे। अब इन मसालों को अच्छी तरह से भून लेंगे मीडियम टू लो फ्लेम पे। अब यहाँ पे अपने टेस्ट के हिसाब से नमक डाल देंगे। यहाँ मैंने बहुत ही कम तेल का इस्तेमाल किया है, कम तेल में भी ये बहुत ही टेस्टी बनता है। यहाँ पे मैं थोड़ा थोड़ा सा पानी डाल करके मसाले को भून ले रही हूँ। अब इसे ना थोड़ा ढक्कन लगा करके और बीच बीच में चलाते रहेंगे, मसाले को भून लेंगे ताकि टमाटर जो है ना अच्छी तरह से गल के मैश हो जाए पूरी तरह से। यहाँ पे मैं एक छोटे चम्मच चाट मसाला डाल रही हूँ। आपके पास जो भी अवेलेबल हो चाट मसाला या फिर आमचूर का पाउडर आप डाल सकते हैं। और थोड़ा सा गरम मसाला डाला है मैंने यहाँ पे। यहाँ पे मैंने टमाटर का भी इस्तेमाल किया है, इसलिए मैंने सिर्फ एक छोटा चम्मच चाट मसाला डाला है। इसकी जगह पे आप इमली का पानी भी डाल सकते हैं। तीन से चार मिनट मसाले को अच्छे तरह से भून लिया मैंने और अब ये जो बॉईल किए हुए मटर है ना उसे इसमें ऐड कर देंगे। इसे भी डाल करके मसाले के साथ अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। अगर मेरी वीडियो आपको अच्छी लगती है तो लाइक और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें और साथ में बेल आइकन को प्रेस करके ऑल को सिलेक्ट कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच सके। मटर को अच्छे से मिलाने के बाद इसमें मैंने दो कप के तकरीबन पानी डाल दिया है और इसे अच्छे से मिला लें। मिला करके ढक्कन लगा कर इसे तीन से चार मिनट के लिए इसे मीडियम फ्लेम पर कुक कर लेंगे। ये पीली वाली मटर की सब्जी जो होती है ना, ये ठंडी होने के बाद ना बिल्कुल गाढ़ी हो जाती है। इसे बनाना जितना आसान है ना, खाने में उतनी ही ज़्यादा टेस्टी भी होती है। इसकी कंसिस्टेंसी आप देख सकते हैं, ये कितनी गाढ़ी हो चुकी है। आप इसे पराठा, नान, चपाती किसी भी चीज़ के साथ आप खा सकते हैं, या फिर इसे आप पानी पूरी की पूड़ी में डाल करके भी इसे आप खा सकते हैं, बहुत टेस्टी होता है। अब इसमें ऊपर से हरा धनिया डाल करके अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे और अब गैस का फ्लेम बंद कर देंगे। और आप ये देख सकते हैं, ये Ragda बोलिए या फिर मटर की सब्जी बिल्कुल रेडी हो चुकी है। अगर आलू की टिक्की के साथ सर्व करते हैं तो ये रगड़ा पैटीज बन जाएगी। इसके ऊपर से मैंने थोड़े प्याज, थोड़े टमाटर और धनिया के पत्ते डाल दिए हैं। बहुत ही टेम्पटिंग लग रहा है देख करके। अब इसी मटर की सब्जी से चलिए अब चाट रेडी कर लेते हैं। आप इससे पापड़ी चाट, समोसा चाट, आलू चाट या फिर ऐसे ही बिल्कुल प्लेन चाट बना सकते हैं। तो इसके लिए मैंने एक छोटी सी कटोरी ली है और उसमें मैंने ये जो मटर की सब्ज़ी रेडी की है वो डाल दिया है। उसके ऊपर से थोड़े प्याज, थोड़े टमाटर, थोड़ी हरी मिर्च और यहाँ पे मैंने थोड़े मूंगफली लिए हैं भुने हुए और ऊपर से चाट मसाला, महीन वाला सेव और उसके ऊपर नींबू का रस। और अगर आप चाहें तो इसके ऊपर से खट्टी चटनी, मीठी चटनी, तीखी चटनी, आप कोई भी चटनी आप ऊपर से डाल सकते हैं। और आखिर में हरा धनिया ऊपर से डाल करके सर्व करें। तो देर किस बात की है, जल्दी से बनाएं, खाएं, खिलाएं, खुश रहें। अल्लाह हाफिज़।